हर साल 25 लाख इंडियंस माइग्रेट होते हैं दूसरी कंट्रीज़ में, बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, स्टडीज़ के लिए, अपना करियर बनाने के लिए या फिर अपनी फैमिलीज़ के साथ रहने के लिए। और वहीं अगर एज ऑन डेट की बात करें तो 32 मिलियन एनआरआईज दुनिया के अलग अलग कोने में रहते हैं और ये सब मिला के दुनिया का लार्जेस्ट ओवरसीज़ डायस्पोरा बनाते हैं। इनमें से अधिकतर इंडियंस माइग्रेट हुए हैं यूएसए में, लेकिन अगर रिसेंट ट्रेंड की बात करें तो दो कंट्री है जहाँ पे पिछले दस साल में इंडियंस काफ़ी माइग्रेट हुए हैं। उसमें से फर्स्ट है यूएई, क्योंकि उन्होंने वीज़ा काफ़ी फ्लेक्सिबल कर दिया है इंडियंस के लिए, और सेकंड कॉन्टिनेंट ही बोलेंगे, कॉन्टिनेंट आता है यूरोप का, यहाँ पे इंडियंस अभी बहुत फर्स्ट चॉइस इंडियंस की यूरोप ही है जाने के लिए। यूरोपियन सिटीजनशिप के फ़ायदे अपन ने पिछले वीडियो में देखे थे और ये भी देखा था कि किन चार तरीक़ों से ये सिटीजनशिप आप ले सकते हैं। इस वीडियो में बात करेंगे यूरोप की ग्यारह कंट्रीज़ के बारे में जहाँ पे सबसे Easily ये सिटीजनशिप मिल सकती है, और फिर उसके बाद बात करेंगे कि ये सिटीजनशिप लेने का प्रोसेस क्या होता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, और फिर बात करेंगे अगर फैमिली को बुलाना है सिटीजनशिप के लिए तो उसका प्रोसेस क्या है। तो ये ग्यारह कंट्रीज़ है यूरोप की जहाँ पे सिटीजनशिप काफ़ी Easily मिलता है कंपैरेटिवली, और सारी कंट्रीज़ डिसेंडिंग ऑर्डर में देखेंगे। फर्स्ट कंट्री में जहाँ पे सबसे ज़्यादा ड्यूरेशन में सिटीजनशिप मिलती है और लास्ट वाली कंट्री में सबसे कम ड्यूरेशन में मिलती है। तो एक एक करके बात करते हैं। तो नंबर वन पर आती है स्पेन, जहाँ पे आप दस साल में सिटीजनशिप ले सकते हैं। दस साल ये मैक्सिमम लिमिट है, मतलब बाकी कंट्री आगे जो चलेंगी वो पाँच साल तीन साल में भी दे रही है। तो स्पेन जो है वो दस साल में देता है। अगर आप स्पेन में काम कर रहे हैं या फिर वहाँ पे किसी तरह आपने स्पेंड कर लिए दस साल वहाँ का टैक्स दे के या लीगल टर्म्स में लीगली आपने वहाँ दस साल स्पेंड कर लिए तो आपको सिटीजनशिप मिलने से कोई नहीं रोक सकता स्पेन की। सिटीजनशिप बाय इन्वेस्टमेंट भी प्रमोट करता है स्पेन। तो अगर आपके पास पाँच लाख यूरो है तो आप वहाँ पे कोई प्रॉपर्टी ले लो स्पेन की और वहाँ पे दस साल स्पेंड करो और फिर आप अप्लाई कर सकते हो वहाँ की सिटीजनशिप के लिए। 183 कंट्रीज़ में आप वीज़ा फ्री ट्रैवल कर सकते हैं अगर आपके पास स्पेनिश नागरिकता है। उसके अलावा आप यूरोप में कहीं भी काम कर सकते हैं, रह सकते हैं, वोटिंग राइट्स मिलती है आपको अगर आपके पास स्पेनिश सिटीजनशिप है तो। एक कंडीशन जो स्पेन की भी और बाकी आने वाली कंट्रीज़ की भी है वो ये है कि आपको लैंग्वेज उस कंट्री की आनी चाहिए before you apply for citizenship, क्योंकि even though you have stayed for ten years लेकिन लैंग्वेज एक टेस्ट होता ही है इन सब कंट्रीज़ का। तो उनका मानना है कि अगर आप किसी कंट्री में दस साल रह चुके हो और आगे भी रहना चाहते हो तो उनकी उनकी लैंग्वेज आना आपको ज़रूरी है। सेकेंड कंट्री है नॉर्वे, जहाँ पर अगर आप सात साल बिता देते हैं काम करते करते, टैक्स भरते भरते, then you can apply for citizenship. और यहाँ पे भी वही क्राइटेरिया है कि आपको लैंग्वेज टेस्ट पास करना कंपलसरी है नॉर्वे का, और फिर आपको सिटीजनशिप मिल सकती है because you stayed there for seven years already. तो ये वाली सिटीजनशिप को बोलते हैं सिटीजनशिप बाय नेचुरलाइजेशन, कि आप वहाँ उस कंट्री में नेचुरली इतने साल रह चुके हैं तो you are eligible to apply for citizenship. Third country है इंडियंस की फेवरेट पोर्चुगल। और पोर्चुगल का बोलना है कि सबसे ईजी तरीका है पोर्चुगल में सिटीजनशिप लेने का, वो है वहाँ का गोल्डन वीज़ा लेना। गोल्डन वीज़ा कैसे मिलता है? गोल्डन वीज़ा मिलता है अगर आप वहाँ पे पाँच लाख यूरो इन्वेस्ट करो प्रॉपर्टी में, बिजनेस में या उनके बॉन्ड्स में। और वो बोलता है कि अगर आपने इन्वेस्ट किया है तो आपको वहाँ ज़्यादा रहने की भी ज़रूरत नहीं, आप साल में सिर्फ सात दिन रहो और अगर आप ऐसा पाँच साल के लिए करते हैं तो आपको Citizenship मिल जाएगी। इतना फ्लेक्सिबिलिटी पोर्चुगल ही देता है। वो बोलता है कि सिर्फ थर्टी फाइव डेज़ रह लो पाँच साल में, बस उसको इन्वेस्टमेंट से मतलब है। इन्वेस्टमेंट का अमाउंट बदलता रहता है, पाँच लाख यूरोज़ भी हो सकता है, साढ़े सात लाख यूरोज़ भी हो सकता है, हर साल चेंज होता रहता है। तो just make sure to check कि क्या अमाउंट है। लेकिन बेस्ट है कि अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है तो आप वहाँ डाल दो और इंडिया में ही रहो और सिर्फ सात दिन के लिए जाना है आपको हर साल। पाँच साल बाद you are eligible to apply for citizenship. लेकिन वो लैंग्वेज वाला टेस्ट फिर भी पास करना पड़ेगा पोर्चुगल की। अगली कंट्री है नीदरलैंड्स, जो बोलता है कि अगर आप उनकी कंट्री में पाँच साल बिता चुके हो, काम कर चुके हो तो you can apply for citizenship. Again वही उनका सिविल टेस्ट दे के उसमें लैंग्वेज का मेन टेस्ट आता है, थोड़ा बहुत उनके कल्चर के बारे में टेस्ट होता है, बट मेन थिंग इज़ उनका लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, then you can apply for the citizenship. अगली कंट्री बेल्जियम भी यही बोलता है कि आप पाँच साल हमारे कंट्री में स्पेंड करो, काम करो, फिर आप एलिजिबल हो Citizenship के लिए। और बेल्जियम की लैंग्वेज तीन ऑप्शन देता है, ऑफिशियल लैंग्वेज तीन है वहाँ की, फ्रेंच, जर्मन और डच। कोई सी भी लैंग्वेज आपको अच्छी तरह आना चाहिए, उसका टेस्ट होगा, फिर आप Citizenship ले सकते हैं वहाँ की। अब थोड़ा और वेस्टर्न यूरोप की बात करते हैं, आयरलैंड और यूके की। तो आयरलैंड भी बोलता है पाँच साल में आप Citizenship ले सकते हैं। और आयरलैंड में अच्छा है कि कोई लैंग्वेज टेस्ट नहीं है कि आप सिर्फ पाँच साल वहाँ पे काम करो, then you can apply for the citizenship. और वही पासपोर्ट की वैल्यू तो वो ईयू का ही पार्ट है, तो पासपोर्ट की वैल्यू तो अच्छी है इसे आयरलैंड की भी। आयरलैंड के पास ही यूके भी यही बोलता है कि पाँच साल अगर आपने स्पेंड किया उनकी कंट्री में तो आप कर सकते हो Citizenship के लिए अप्लाई। बस ये कि एक उनका टेस्ट होता है, लाइफ इन यूके करके टेस्ट होता है, उसमें twenty four multiple choice question आपसे पूछेंगे, उसमें से एटीन क्वेश्चन के आंसर आपको सही देने, और वही लैंग्वेज का टेस्ट भी होएगा। इंग्लिश चलती है तो इतनी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए इंडियंस को वहाँ पे। तो ये टेस्ट के बाद you can you know get citizenship of UK. अगली कंट्री फ्रांस भी पाँच साल में आपको Citizenship दे सकता है अगर आप वहाँ पे स्पेंड करते हो, वहाँ पे काम करते हो तो। फ्रांस ये भी बोलता है कि अगर आपने फ्रेंच यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई करी है तो पढ़ाई करने के आप दो साल बाद ही Citizenship के लिए अप्लाई कर सकते हो। मतलब अगर आपने एक या दो साल में पढ़ाई करी है तो बस आपको दो साल और स्पेंड करना है वहाँ पे, then you can apply for citizenship. लेकिन फ्रेंच आना ज़रूरी है और फ्रेंच हिस्ट्री से बहुत लगाव है उनको, तो फ्रेंच हिस्ट्री भी आपका एक टेस्ट होएगा, वो अगर आप क्लियर करते हैं तो Citizenship के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। यूरोप की नॉर्डिक कंट्री स्वीडन भी पाँच साल में आपको Citizenship देता है और उसकी तो कुछ लैंग्वेज रिक्वायरमेंट भी नहीं है कि आपको ये लैंग्वेज आनी चाहिए, हमारी लैंग्वेज आनी चाहिए, ऐसा भी नहीं है। और अगर आप किसी स्वीडिश लड़की से शादी करते हैं या लड़के से, तो शादी के आप तीन साल बाद भी अप्लाई कर सकते हैं Citizenship के लिए। तो within three years you can get citizenship of Sweden. अगली यूरोप की कंट्री है पोलैंड, जो तीन साल में ही आपको Citizenship देता है अगर आप वहाँ पे रहते हैं, काम करते हैं तो।
और वो भी ये ऑप्शन देता है कि अगर आप वहाँ पे पॉलिश लड़की या लड़के से शादी करते हैं तो शादी करने के दो साल बाद ही आप Citizenship के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अगली यूरोपियन कंट्री भी इंडियंस की फेवरेट है माल्टा, और माल्टा में आप तीन साल में ही Citizenship ले सकते हैं, लेकिन वो इन्वेस्टमेंट करके। अगर आप कुछ सात लाख यूरो इन्वेस्ट करते हैं तो तीन साल में आपको Citizenship मिल जाएगी माल्टा की। अगर आप साढ़े सात लाख यूरो इन्वेस्ट करते हैं तो आपको एक साल में ही मिल सकती है वहाँ की Citizenship. इसलिए सबसे शॉर्टेस्ट अगर की बात करें तो Malta is one of the shortest in Europe to get citizenship. तो ये थी ग्यारह यूरोप की कंट्रीज़ जो Citizenship Easily देती है। उनका एक प्रोसेस है, उस प्रोसेस को बस फॉलो करना है। आप ये तक अपने नंबर ऑफ़ ईयर्स देखें कि कौन से में कितने साल में मिल सकता है, किस प्रोसेस से मिल सकता है Easily, किसी में इन्वेस्टमेंट से मिलता है, किसी में शादी करके और किसी में नॉर्मली अधिकतर कंट्री में अगर आप वहाँ पे काम कर रहे हो तो पाँच साल में आपको Citizenship मिलती है। तो आप देखते हैं प्रोसेस क्या है Citizenship अप्लाई करने का। तो अधिकतर कंट्री का प्रोसेस काफ़ी सिंपल है और पूरा प्रोसेस ऑनलाइन है। आप उनके ऑफिशियल इमिग्रेशन की वेबसाइट पर जाके लॉगिन करो, अपने बारे में डिटेल बताओ, अपना एज ग्रुप सेलेक्ट करो और जो जो डॉक्यूमेंट्स बोले उन्होंने वो अपलोड करो और फिर आप एलिजिबल हो। वो थोड़ा प्रोसेसिंग टाइम लगता है लेकिन आपको मेल पे रिप्लाई आ जाएगा। अगर उनको कुछ क्वेरी हुए तो वो आपको बुला लेंगे इंटरव्यू के लिए, अदरवाइज़ काफ़ी सिंपल प्रोसेस है। लेकिन अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगते हैं ये Citizenship लेने के लिए, और कॉमन डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं। अधिकतर में कॉमन डॉक्यूमेंट्स ही होते हैं, तो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं इनके लिए। तो सबसे पहले आपका पासपोर्ट लगता है इसमें। फिर सेकेंड है कि अगर आप उस कंट्री में वर्क परमिट या रेसिडेंट परमिट लेके ही रहे होंगे तो वो वाला नंबर लगता है आपका रेसिडेंट परमिट का। अगला आपके एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। अगर आप ये प्रूव कर रहे हैं कि मैं पाँच साल इस कंपनी में काम कर चुका हूँ इसलिए मैं एलिजिबल हूँ Citizenship के लिए, तो वो पाँच साल के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। अगर आपने पाँच साल में अलग अलग दो तीन जगह काम किया है तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स भी लगेंगे एम्प्लॉयर के। और वहीं अगर आप शादी वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर रहे हैं कि शादी के थ्रू मैं दो तीन साल शादी को हो चुका है, वहाँ की सिटीजन से मैंने शादी करी थी और इसलिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ, तो आपका मैरिज सर्टिफिकेट लगेगा इस केस में। इसके अलावा आप पाँच साल पहले क्या करते थे इंडिया में वो भी लगेगा ज़रूर से। अगर आप बोलते हैं कि मैं पाँच दस साल का एक्सपीरियंस था जब मैं आपकी कंट्री में आया, तो वो दस साल का एक्सपीरियंस भी आपको इसी टाइम शो करना पड़ेगा। अगर आप बोलते हैं मैंने ग्रेजुएशन इंडिया से करी तो वो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट भी लगेगा। और इन सब डॉक्यूमेंट्स के अलावा सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है आपके फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को प्रूव करने का। तो आपके पास फंड सफिशिएंट होने चाहिए। ऐसा नहीं हो आपके पास पाँच साल काम करने के बाद भी ज़ीरो फंड बचे हैं और आप Citizenship के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो इस केस में वो उनको डाउट होएगा कि आपने पाँच साल किया क्या। तो जब वो आपका बैंक स्टेटमेंट वो सब देखेंगे तो वो काफ़ी स्ट्रांग होना ज़रूरी है। तो अगली बात आती है कि इन सब केस में फैमिली का क्या होगा। मतलब ये सारे पॉइंट्स तो मैंने इंडिविजुअल के बता दिए। अगर कोई इंडिविजुअल वहाँ काम करता है पाँच साल तो वो एलिजिबल है Citizenship के लिए, तो उसके वाइफ हस्बैंड का क्या या फिर बच्चों का क्या, पेरेंट्स का क्या, वो कब अप्लाई कर सकते हैं Citizenship के लिए। तो इसमें बहुत सिंपल है कि अगर आपने गोल्डन वीज़ा वाला रूट लिया, इन्वेस्टमेंट वाला, तो तो आप साथ में ही आपके स्पाउस को भी ले जा सकते हैं उस पर। बस ये है कि आप आपके साथ आपका स्पाउस भी उतने ड्यूरेशन के लिए वहाँ रहना चाहिए। जैसे अगर आप बोल रहे हैं कि आपने पाँच साल किसी कंट्री में जाके काम किया और फिर आप अप्लाई कर रहे हैं, तो अगर आपका स्पाउस भी फिर जाता है दो साल बाद तो उसको भी पाँच साल पूरे करने पड़ेंगे बिफोर अप्लाई फॉर Citizenship. वो बच्चों के लिए भी सेम है, अगर उनके फादर को मिल चुकी है citizenship then they can apply for citizenship. और सेम वे इंडिविजुअल के पेरेंट्स भी फिर अप्लाई कर सकते हैं। सो मेन होता है कि लेट्स से कोई इंडिविजुअल गया और वो पाँच साल, सात साल, दस साल वहाँ पे स्पेंड किया, वर्क किया, उसको Citizenship मिली, उसके बेसिस पे वो स्पाउस को भी फिर बुला सकता है या साथ में बुला सकता है। चिल्ड्रन होते हैं उनका थोड़ा सिंपल है कि अगर एक भी पेरेंट को मिला हुआ है citizenship then they can directly apply for citizenship. अब इसमें एक क्वेश्चन बड़ा ये आता है कि अगर वहाँ की Citizenship मिली हुई है तो इंडिया की Citizenship का क्या होगा। तो वैसे अधिकतर कंट्रीज़ जैसे स्वीडन और काफ़ी कंट्रीज़ अलाउ करती है ड्यूल Citizenship भी रखने का, पोर्चुगल अलाउ करती है, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती कि इंडिया के कोई भी लोग ड्यूल Citizenship रखें। तो अगर आप वहाँ का ले रहे हैं यूरोप की कोई भी कंट्री का, तो इंडियन Citizenship आपको गिव अप करनी पड़ेगी। और यही गिव अप वाले सिटीजन्स इंडिया के हर साल बढ़ते जा रहे हैं। अगर लास्ट फाइव ईयर्स का आंकड़ा देखें तो काफ़ी इंडियंस ने गिव अप किया अपनी इंडियन Citizenship, क्योंकि उनको दूसरी और कंट्री में Citizenship मिली है। और यही सारे पॉइंट थे जो मुझे लगा इस वीडियो में डिस्कस करता हूँ रिगार्डिंग Citizenship. और काफ़ी लोग क्वेश्चन क्वेरी उठाते थे कि इसका प्रोसेस क्या है Citizenship का, अगर वर्क परमिट मिलता है तो क्या इस कंट्री का क्या है। तो ये ग्यारह कंट्री के तो मैंने प्रोसेस बता दी, और भी किसी कंट्री का आपको अगर जानना है तो मुझे कमेंट में लिखना, और कुछ टॉपिक इसमें अगर रह गया हो Citizenship के बारे में तो वो भी कमेंट करके बताना। और मेरे ख्याल से मैंने काफ़ी कुछ कवर किया है Citizenship के बारे में पिछले दो वीडियो में। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।